नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर मशरूम मसाला, जो कि मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। यहाँ मैंने लिया है एक के जी मशरूम। इसे मैंने अच्छी तरह से पानी से धोकर साफ़ कर लिया है और एक के जी पनीर जो लिया है उसे भी चौकोर आकार में काट लिया है। मशरूम को भी मैंने अच्छी तरह पानी से धोकर चार टुकड़ा कर लिया है एक मशरूम का। यहाँ मैंने ग्रेवी के लिए लिया है खरा जीरा, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी, खरा लाल मिर्च, पतरज, हाफ़ के जी प्याज। मैंने गैस पर कढ़ाई को गर्म कर दिया है और इसमें पनीर को हल्का सा फ्राई कर लिया है। पनीर फ्राई करने के बाद मैंने उसी तेल में मशरूम को भी फ्राई कर लिया है और फिर तेल में मैंने डाल दिया है प्याज। प्याज हमारा भून रहा है। जब तक हमारा प्याज भूनता है, मैंने इधर मसाला का, ग्रेवी का मसाला तैयार कर लिया है। यहाँ मैंने लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट दो चम्मच, आधा चम्मच गोल मरीच पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक, हल्दी, तीखा लाल, सभी मसाला को मैंने प्याज में डाल दिया है। हाफ़ प्याज मैंने निकाल लिया है, इसे मैं पीस कर डालूँगी। प्याज को मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है। जब तक हमारा प्याज उधर ठंडा होगा और मैं उसे पीसूँगी, इधर हमारा मसाला लो फ्लेम पर भुन जाएगा। यहाँ मैंने लिया है दस बारह काजू। काजू को मैंने अच्छी तरह से मिक्सी के जार में पीस लिया है और उसे मैं मसाला में मिला दी हूँ। काजू डालने के बाद मसाला को लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। प्याज हमारा ठंडा हो गया है और इसे मैंने मिक्सी के जार में पीस लिया है। प्याज को बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, इसे हल्का दरदरा ही रखना है। यहाँ कढ़ाई में मैंने डाला है दो चम्मच सरसों तेल, दो चम्मच देसी घी और जो प्याज मैंने पीस कर रखा है वो प्याज। हमारा ग्रेवी तैयार हो गया है। अब मैंने जो पनीर और मशरूम को भून कर रखा था उसे मैं इसमें मिला रही हूँ। इसे मिलाने के बाद पाँच मिनट तक इसे ढक के पकाना है। हमारा पनीर मशरूम मसाला तैयार हो गया है। अब मैं इसे थोड़ी देर ढक कर रख दूँगी। इसमें मैंने थोड़ा सा पनीर बचा कर रखा था, उसे मैंने ऊपर गार्निश के लिए कस कर दिया है। हमारा पनीर मशरूम मसाला अब तैयार हो गया है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।